Hello and welcome to V3Cars. क्या आप जानते हैं कि Kiger का बूट निसान किक्स से भी बड़ा है? अगर आप Kiger लेने की सोच रहे हैं तो इस video को देखने के बाद आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से इस कार का सबसे सूटेबल वेरिएंट चूज कर पाएंगे। Kiger के वेरिएंट्स एक्सप्लेन करने से पहले चलिए आपको इसकी सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, जैसे कि इसके प्राइसेस, इंजन स्पेसिफिकेशंस और डायमेंशंस, ताकि आपको इस कार के बारे में एक बेसिक आइडिया हो जाए। सबसे पहले देखते हैं इसके अपडेटेड प्राइसेस। लेकिन इससे पहले हमारी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए V3Cars को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आप हमारी वीडियो टाइमलाइन यूज करके किसी भी सेक्शन पे आगे या पीछे कन्वीनियंटली जा सकते हैं। प्रेजेंट सेक्शन हमेशा व्हाइट सेल से मार्क्ड रहेगा। Kiger के बेस RXE variant का प्राइस अब भी 5.45 लाख रुपीस ही है, लेकिन नॉर्मल पेट्रोल इंजन के बाकी सभी वेरिएंट्स का प्राइस 14,000 रुपीस से 25,000 रुपीस तक इंक्रीज हुआ है। इस प्राइस रिवीजन के बाद Kiger के मैनुअल और AMT version में 50,000 रुपीस का डिफरेंस है। ये पहले 45,000 रुपीस था। Kiger turbo के केस में CVT के प्राइसेस में कोई चेंज नहीं है, लेकिन मैनुअल ट्रांसमिशन वाले वेरिएंट्स का प्राइस 24,000 रुपीस से 30,000 रुपीस तक इंक्रीज हुआ है। प्राइस चेंज के बाद अब Kiger turbo के मैनुअल और CVT automatic में अराउंड 75,000 रुपीस का डिफरेंस है। It is worth noting के Kiger manual के कॉरेस्पॉन्डिंग नेचुरली एस्पिरेटेड और टर्बो वेरिएंट्स में अब 1.10 लाख रुपीस का प्राइस डिफरेंस है। turbo-petrol इंजन के लिए ये अपग्रेड कॉस्ट हमारे अकॉर्डिंग हायर साइड पे है। चलिए अब Kiger के इंजन स्पेसिफिकेशंस देखते हैं। Kiger का 1 लीटर नॉर्मल पेट्रोल इंजन 72 PS की मैक्सिमम पावर और 96 न्यूटन मीटर की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये सेम इंजन निसान मैग्नाइट में भी आता है। हाउएवर, Kiger में नॉर्मल पेट्रोल इंजन के साथ मैनुअल और AMT automatic दोनों का ऑप्शन है, पर मैग्नाइट में ये सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही मिलेगा। Kiger और मैग्नाइट की पावर और टॉर्क फिगर्स बाकी normal petrol B2 segment SUVs के कंपैरिजन में लोएस्ट हैं। Kiger में 1 लीटर turbo-petrol इंजन भी आता है जो 100 PS की मैक्सिमम पावर और 160 न्यूटन मीटर की पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। यही सेम इंजन मैग्नाइट में भी आता है। इस केस में Kiger का पावर और टॉर्क आउटपुट इसके राइवल्स से कंपेरेबल है और इसकी टॉर्क टू वेट रेशियो इस कंपैरिजन में बेस्ट है, तो इसकी ड्राइवेबिलिटी सेगमेंट की बाकी कार्स से बेटर होगी। मैग्नाइट की तरह Kiger में भी turbo-petrol इंजन के साथ CVT automatic का ऑप्शन है। इस पावर ट्रेन का पीक टॉर्क आउटपुट थोड़ा कम है। Kiger और मैग्नाइट दोनों की 20 किलोमीटर पर लीटर की क्लेम फ्यूल एफिशिएंसी इस सेगमेंट में बेस्ट है। चलिए अब Kiger के डायमेंशंस देखते हैं।
Kiger B2 segment SUV है तो इसकी ओवरऑल लेंथ अराउंड 4 मीटर है। ये सिर्फ WRV से ही ज़्यादा वाइड है और वेन्यू और नेक्सॉन जितनी टॉल है। Kiger का व्हील बेस 2500 mm है, which is the same as Magnite, Sonet, Venue and Brezza. इस सेगमेंट में Kiger का बूट सबसे ज़्यादा स्पेशियस है और इसकी 205 mm की ग्राउंड क्लियरेंस सिर्फ नेक्सॉन से ही कम है। Kiger के सभी वेरिएंट्स में 16 इंच व्हील्स आते हैं। चलिए अब इसके वेरिएंट वाइज फीचर्स देखते हैं। Kiger के बेस RXE variant का प्राइस 5.45 लाख रुपीस है। स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स के अलावा front armrest, front power windows और front and rear power outlet इस वेरिएंट के की फंक्शनल फीचर्स हैं। स्टाइल के पर्सपेक्टिव से LED DRLs, black ORVMs, black door handles, 16 inch steel wheels with wheel covers, roof rails, integrated rear spoiler और LED tail lamps notable features हैं। RXE variant के सभी फीचर्स आप अभी टेबल में देख सकते हैं। इस वेरिएंट में कुछ बेसिक फीचर्स मिसिंग हैं, जैसे day night IRVM, adjustable rear headrests, rear power windows, audio system with steering mounted controls और electrically adjustable ORVMs. As a budget buyer आपको Kiger का RXE variant लेना चाहिए या इसके RXL variant पे अपग्रेड करना चाहिए? इसका आंसर हम नेक्स्ट वेरिएंट की डिटेल्स में देंगे। Kiger RXE से RXL variant का अपग्रेड अब 87,000 रुपीज़ का है। इस वेरिएंट में नॉर्मल पेट्रोल इंजन के साथ AMT और turbo petrol engine with manual transmission का भी ऑप्शन है। इस वेरिएंट में डे नाइट IRVM और speed sensing auto door lock जैसे सेफ्टी फीचर्स के अलावा audio system, tilt steering, electrically adjustable ORVMs, rear power windows और रियर AC vents जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। स्टाइल के पर्सपेक्टिव से body colour door handles, shark fin antenna और डैशबोर्ड पे सिल्वर ट्रिम की एडिशंस हैं। आप इस वेरिएंट में एडेड सभी फीचर्स अभी टेबल में देख सकते हैं। Adjustable rear headrests, steering mounted audio controls, height adjustable driver seat, rear wiper and defogger इस वेरिएंट के कुछ की मिसिंग फीचर्स हैं। इस वेरिएंट में एडेड फीचर्स के लिए 87,000 रुपीज़ का अमाउंट अब काफ़ी ज़्यादा है, कंसिडरिंग के RXL variant पे कुछ स्टेट्स में एक्स्ट्रा टैक्स भी लगेगा क्योंकि इसकी कॉस्ट 6 लाख रुपीज़ से ज़्यादा है। तो ऐसे बायर्स जो Kiger का कोई हायर वेरिएंट कंसिडर नहीं कर रहे, उनके लिए अब RXL variant लेके वैल्यू पे कॉम्प्रोमाइज़ करने से बेटर होगा RXE लेके उसमें ऑडियो सिस्टम और रियर पावर विंडोज जैसे फीचर्स रेट्रोफिट करवाना। इस वेरिएंट में AMT का भी ऑप्शन है और मैनुअल ट्रांसमिशन से इसकी अपग्रेड कॉस्ट 50,000 रुपीज़ है। आपको AMT का RXL variant लेना चाहिए या किसी हायर वेरिएंट पे अपग्रेड करना चाहिए, इसका आंसर हम नेक्स्ट वेरिएंट की डिटेल्स में देंगे। RXL variant onwards turbo petrol engine with manual transmission का भी ऑप्शन है और इसकी अपग्रेड कॉस्ट 1.10 लाख रुपीस है। We think कि अगर आप turbo petrol engine के साथ Kiger को ले रहे हैं तो कोई हायर वेरिएंट ही चूज करें फॉर बेटर ओनरशिप एक्सपीरियंस। चलिए अब RXT variant की डिटेल्स देखते हैं।
Kiger RXL से RXT variant का अपग्रेड 48,000 रुपीज़ का है। इस वेरिएंट में turbo petrol engine के साथ CVT का भी ऑप्शन है which costs 70,000 rupees extra. RXT variant में side airbags, rear wiper और रियर पार्किंग कैमरा जैसे सेफ्टी फीचर्स ऐड होते हैं। इस वेरिएंट में 8 inch touch screen infotainment system भी मिलेगा with steering mounted controls and Apple CarPlay and Android Auto connectivity. Height adjustable driver seat, 60-40 split rear seat with adjustable rear headrests and armrest, keyless entry with push button start stop, styled steel wheels और usable roof rails इस वेरिएंट के नोटेबल फीचर्स हैं। RXT variant में एडेड सभी फीचर्स आप अभी टेबल में देख सकते हैं। हमारे इंटरनल डेटा के अकॉर्डिंग इन फीचर्स के लिए 48,000 रुपीस की अपग्रेड कॉस्ट बहुत अट्रैक्टिव है। वीड have liked अगर इस वेरिएंट में रियर डिफॉगर और ऑटो एसी जैसे फीचर्स भी आते, even at a slightly higher price. Since अब Kiger RXL किसी भी पावर ट्रेन में पहले जितनी वैल्यू ऑफर नहीं करती, तो दोनों इंजन्स के लिए हम RXT variant पे अपग्रेड रिकमेंड करेंगे। चलिए अब टॉप RXZ variant की डिटेल्स देखते हैं। Kiger RXT से RXZ variant का अपग्रेड 89,000 रुपीज़ का है। टर्बो CVT powertrain के केस में इस वेरिएंट की अपग्रेड कॉस्ट 95,000 रुपीज़ है। LED headlamps और रियर डिफॉगर जैसे सेफ्टी फीचर्स के अलावा इस वेरिएंट में आर्कमिस ऑडियो सिस्टम मिलेगा with wireless Apple CarPlay and Android Auto connectivity. Multi drive modes, auto AC, electrically foldable ORVMs और कूल्ड ग्लव बॉक्स इस वेरिएंट के नोटेबल एडेड फंक्शनल फीचर्स हैं। टॉप वेरिएंट में alloy wheels, leather wrapped steering wheel, digital instrument cluster और एम्बिएंट लाइट जैसे स्टाइल रिलेटेड फीचर्स भी मिलेंगे। RXZ variant में एडेड सभी फीचर्स आप अभी टेबल में देख सकते हैं। हमारे इंटरनल डेटा के अकॉर्डिंग RXZ variant में एडेड फीचर्स RXT variant के ऊपर 1 लाख रुपीस तक की इंक्रीमेंटल कॉस्ट जस्टिफाई करते हैं। ये फीचर्स प्राइमरीली कन्वीनियंस और फील गुड फैक्टर एनहांस करेंगे। अगर आप लॉन्ग टर्म ओनरशिप पीरियड के लिए कार ले रहे हैं तो ये अपग्रेड ज़रूर कंसिडर करें, स्पेशली turbo petrol engine के केस में। चलिए अब Kiger के सभी वेरिएंट्स को सम अप करते हैं सो that आपके लिए एक डिसीजन लेना इजी हो जाए। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें सो that आपको हमारी सारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल जाएं। Kiger में नॉर्मल पेट्रोल इंजन सभी वेरिएंट्स के साथ अवेलेबल है। इस इंजन के साथ बजट बायर्स के लिए अब RXL variant ना लेके RXE variant में ऑडियो सिस्टम और रियर पावर विंडोज जैसे फीचर्स रेट्रोफिट करवाना वैल्यू वाइज बेटर ऑप्शन है। RXL variant अब सिग्निफिकेंटली एक्सपेंसिव है considering the added features. Most buyers के लिए RXT variant ज़्यादा सूटेबल रहेगा। ये Kiger का टॉप रिकमेंडेड वेरिएंट है with the naturally aspirated engine. RXZ variant पे अपग्रेड वैल्यू वाइज सेंसिबल है तो आप उसे कंसिडर कर सकते हैं।
Kiger में नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन के कंपैरिजन में turbo petrol engine expensive है, बट अगर ये आपकी प्राइमरी कार होगी तो we recommend you to buy the turbo petrol engine only. इस इंजन के साथ मैनुअल ट्रांसमिशन के केस में RXL variant लेने से बेटर है RXT पे अपग्रेड करना। ये वैल्यू और फीचर्स दोनों के पर्सपेक्टिव से सेंसिबल अपग्रेड होगा। इसके ऊपर RXZ variant में प्राइमरीली फील गुड और कन्वीनियंस फीचर्स ऐड होते हैं। इन फीचर्स के लिए ये अपग्रेड वैल्यू वाइज सेंसिबल है, तो आप बेटर ओनरशिप एक्सपीरियंस के लिए ये अपग्रेड कर सकते हैं। ये वर्डिक्ट मैनुअल और CVT दोनों के लिए वैलिड है। Kiger turbo ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ मैनुअल से बेटर वैल्यू प्रोपोजिशन है, तो आप इसे ज़रूर कंसिडर करें। चलिए अब Kiger के एक्सटीरियर कलर ऑप्शंस देखते हैं। Kiger के सभी वेरिएंट्स में 5 मोनोटोन और 2 डुअल टोन कलर्स आते हैं: blue, silver, grey, white, brown, blue black और सिल्वर ब्लैक। इसके टॉप RXZ variant में dual tone grey, white, brown और रेड कलर्स का भी ऑप्शन है। और इसी के साथ खत्म होता है ये variants explained video. We hope इसे देखने के बाद आप Kiger का राइट वेरिएंट चूज कर पाएंगे। अगर आपके Kiger से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं या हमारी वीडियोस के रिगार्डिंग सजेशंस हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching this video.
For more details आप हमारी वेबसाइट www.v3cars.com पे भी जा सकते हैं या हमें फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो करें। सभी लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं।